नमस्कार दोस्तों SG Education YouTube channel पर आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज इस वीडियो में एक बड़ी अपडेट निकल करके आ रही है HSSC CET group D के बारे में। तो अब जो है लगभग उम्मीद लगाई जा रही कि छब्बीस हज़ार पदों पर बम्पर महाभर्ती होने वाली है। चेयरमैन साहब का बड़ा ऐलान भी आ चुका है। हरियाणा सरकार ने एक बड़ी खुशखबरी दी है। इस वीडियो में आगे आपको वो दिखाने वाले हैं कि क्या अपडेट निकल करके आ रही है HSSC CET group D भर्ती को लेकर के। तो पिछली वीडियोस पर आपने इतना प्यार दिखाया, उसके लिए आप सभी का दिल से शुक्रिया। आप ऐसे ही प्यार दिखाते रहिएगा, मैं आपके लिए ऐसे ही मेहनत करता रहूँगा और शिक्षा से जुड़ी हुई सभी अपडेट सबसे पहले लेकर के आता रहूँगा। तो देखिएगा यहाँ पर आज की देख सकते हैं, यहाँ पर 20 जून की बड़ी अपडेट निकल करके आ रही है। ये देख सकते हैं क्या कहा गया है, हरियाणा सरकार ने ग्रुप डी के चयनित उम्मीदवारों के लिए 48 घंटे के भीतर विवरण मांगा। तो ये विवरण किनका मांगा गया है, क्योंकि पीछे आपको पता है ग्रुप डी की भर्ती हुई थी, उसमें कुछ कैंडिडेट ऐसे थे जिनको अभी तक जो है डिपार्टमेंट नहीं दिया गया है। ठीक है दोस्तों, उन उम्मीदवारों के यानी कि देखिएगा चयनित उम्मीदवारों के लिए लिखा हुआ है यहाँ पर 48 घंटे के भीतर विवरण मांगा है कि 48 घंटे के भीतर ये विवरण दें कि इनको क्यों ज्वाइन नहीं करवाया गया, कौन सा इनको जो है डिपार्टमेंट मिलेगा, इस बारे में पूरी जानकारी दे ताकि पिछली जो भर्ती है वो क्लियर हो जाए। उसके बाद में ये जो अपडेट आई है इसको देख करके ये लग रहा है कि बहुत जल्द नई भर्ती होने वाली है, क्योंकि ये चाहते हैं हरियाणा सरकार यहाँ पर यही चाह रही है कि ग्रुप डी के जो पहले भर्ती हो चुकी है उसको कंप्लीट किया जाए, इसीलिए 48 घंटे का समय दिया गया है। तो ये कंप्लीट होगी तो आगे नई भर्ती की भी संभावना बनेगी। पूरी डिटेल में अगर पढ़ने की बात करते हैं तो देखिए क्या लिखा गया है। हरियाणा सरकार ने ग्रुप डी के चयनित उम्मीदवारों के लिए 48 घंटे के भीतर जिलावार विवरण मांगा है। चयनित उम्मीदवार विभाग आवंटन की मांग कर रहे हैं। मुख्य सचिव कार्यालय ने सभी विभागाध्यक्षों को पत्र भेजकर कहा है कि ग्रुप डी कॉमन कैडर नई भर्ती विज्ञापन एक स्लैश दो हज़ार तेईस के विरुद्ध के लिए रिक्त पदों को भरने के लिए जिला जिलावार आग्रह पत्र के संबंध में सूचना दी जाए। उपरोक्त विषय पर दिनांक इकतीस एक दो हज़ार चौबीस और छब्बीस दो दो हज़ार चौबीस को भेजे सरकारी पत्रों के संदर्भ में अनुरोध है कि ग्रुप डी कॉमन कैडर के नवीनतम रिक्त पदों और नई भर्ती विज्ञापन एक एक स्लैश दो हज़ार तेईस के विरुद्ध की जिलावार मांग का विवरण 48 घंटे के भीतर पोर्टल पर भरें, यह भी अनुरोध है। तो देखिएगा यहाँ पर कहा गया है, साथ में यह भी बोला है जो डिपार्टमेंट है ना उनको लेटर लिखा गया है और उसमें कहा गया है कि ये देखिएगा यहाँ पर ग्रुप डी कॉमन कैडर नई भर्ती करने के लिए एक स्लैश दो हज़ार तेईस के विरुद्ध। ठीक है दोस्तों, तो उन डिपार्टमेंट्स को बोले कि आपके पास में ग्रुप डी के जो कैंडिडेट है उनके लिए कितनी पोस्ट खाली है, तो वो पूरा विवरण हमें भेजे अड़तालीस घंटे के भीतर। तो पूरा विवरण जैसे भेजेंगे तो उसके बाद में जो है नई भर्ती प्रक्रिया पर जो है सिस्टम स्टार्ट हो जाएगा, नई भर्ती प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। ठीक है दोस्तों, आगे देखिए का, क्या कहा गया, इसलिए नोडल अधिकारियों को उपरोक्त मांग विवरण अपलोड करते समय पूरी सावधानी बरतने का सख्त निर्देश दिया जाता है। इसके अलावा यदि रिक्त स्थिति के संबंध में कोई भी संगति पाई जाती है तो उसे उचित अनुशासनात्मक कार्रवाई शुरू की जा सकती है। ठीक है दोस्तों, तो ये यहाँ पर डिटेल्स दी गई है। और ये क्या लिखा गया पैराग्राफ वो भी पढ़ लीजिएगा, क्योंकि दस हज़ार नौ सौ सतानवे ग्रुप डी के अभ्यर्थी उनके बारे में कहा गया है। तो देखिएगा इसमें क्लियर कहा गया है ग्रुप डी के दस हज़ार नौ सौ सतानवे अभ्यर्थियों ने दैनिक सवेरा से यह की थी अपील, नए विभाग मिले नए वेतन मिला, ये अपील की थी। उसको लेकर के देखो दोस्तों यहाँ पर ये अपडेट निकल करके आ रही है। क्या अपील की थी? ग्रुप डी के अभ्यर्थियों ने दैनिक सवेरा को काफ़ी समय में मैसेज भेजकर यह आग्रह किया था कि उनकी मदद की जाए। उन्होंने लिखा था, जैसा कि आपको पता है कि ग्रुप डी के दस हज़ार नौ सौ सतानवे कर्मचारियों की ज्वाइनिंग 9 मार्च 2024 को करवा दी थी। इसमें से कुछ को डिपार्टमेंट मिल गए थे जहां उनकी ज्वाइनिंग हो गई थी। जिनको कॉमन कैडर मिला था उन्हें अभी तक कोई डिपार्टमेंट और वेतन नहीं मिला है। ठीक है दोस्तों, देखिए क्लियर कहा गया है कि जिनको कॉमन कैडर मिला था ना, उनको डिपार्टमेंट और वेतन अभी तक नहीं मिला है। दो महीने से ज़्यादा का समय हो गया है। ज्वाइनिंग अस्थायी तौर पर संबंधित डिप्टी कमिश्नर ऑफिस में करवा रखी है। वहां खूब शोषण हो रहा है। लोकसभा चुनाव में इसका इस्तेमाल हुआ, मगर अभी तक कोई मानदेय वेतन नहीं मिला। सभी के जिला मुख्यालयों में सत्तर किलोमीटर तक रोजाना आना जाना पड़ता है। सभी लगभग कमज़ोर परिवार से आते हैं, जिसके कारण आर्थिक हालात खस्ता बनी हुई है। सभी रोजगार पाकर भी बेरोजगार बने हुए हैं। छुट्टियों के दिन भी काम लिया जा रहा है, साथ में ओवर टाइम करवाया जा रहा है। डिपार्टमेंट न मिलने से सरकारी कर्मचारियों का कोई लाभ हमें नहीं मिल पा रहा है। दैनिक सवेरा से आग्रह है कि कृपया हमारी मांग को लेख के जरिए सरकार तक पहुंचाने में हमारी मदद करें। तो दैनिक सवेरा को ये कहा था विद्यार्थियों ने। ठीक है दोस्तों, उन्होंने कहा था जिनका जो कॉमन कैडर में ज्वाइनिंग हुई थी, तो उन्होंने यही कहा था कि अभी तक तनख्वाह ही नहीं मिली, अच्छी तरीके से ज्वाइन नहीं करवाया गया और काम वो काम जो है ड्यूटी से ज़्यादा ओवर टाइम करवाया जा रहा है और दूरी भी सत्तर किलोमीटर तक लगभग चलना पड़ रहा है, क्योंकि <clears throat> एक ज़िले में दूर दूर से जो कैंडिडेट है वो आते हैं। तो ये बड़ी अपडेट निकल करके आ रही थी हरियाणा सरकार की तरफ से ग्रुप डी के चयनित उम्मीदवारों के लिए। तो कहीं ना कहीं बड़ी खुशखबरी निकल के आई है दोस्तों। अब लग रहा है कि जल्दी ही नई भर्ती प्रक्रिया शुरू होने वाली है ग्रुप डी की, क्योंकि पहले की जो भर्ती प्रक्रिया है उसको अब कंप्लीट करने की पूरी कोशिश की जा रही है। तो ये थी नई अपडेट। उम्मीद आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई वीडियो को लाइक तो करना ही करना है, साथ में वीडियो को शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लो इसी तरीके की शिक्षा से जुड़ी हुई सभी जानकारियां सबसे पहले विद प्रूफ पाने के लिए। सब्सक्राइब किए बगैर नहीं जाना है, नीचे लाल रंग का सब्सक्राइब बटन है उसको दबा दो। ऐसा करने से आपको अगली वीडियो बहुत जल्दी ही मिल जाएगी। जैसे ही हमारी नई वीडियो आएगी आप तक नोटिफिकेशन पहुँच जाएगा। तो नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।